Hi friends, KD's aquarium YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं Beginners Aquarium गाइड का एपिसोड नंबर 4। लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि क्या होता है nitrogen cycle और बेनिफिशियल बैक्टीरियाज कैसे काम करते हैं। तो इस वीडियो को देखने से पहले आप वो वीडियो ज़रूर देखिए। उस वीडियो को देखने के लिए आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हो। बहुत सारे नए फिश कीपर्स के साथ ये होता है कि जब भी वो नए aquarium में फिशेस ला के छोड़ते हैं तो वो हफ्ते भर में या फिर 10 दिनों में वो मर जाते हैं और फिश कीपर समझ नहीं पाता कि ये क्यों मरे हैं। पानी तो एकदम क्लियर है, वो खाना भी टाइम टू टाइम देते हैं फिशेस को, एरेटर चालू है, फिल्टर चालू है, फिर भी फिशेस मर जाते हैं और फिश कीपर समझ नहीं पाते कि ये क्यों मर रहे हैं। और बहुत सारे फिश कीपर्स फिश मरने की वजह से इस हॉबी को छोड़ देते हैं। आज हम समझेंगे कि ये फिशेस क्यों मरते हैं और इसको कैसे रोका जाए। तो ये फिशेस मरते हैं New Tank सिंड्रोम की वजह से। New Tank सिंड्रोम मतलब क्या होता है, आपके aquarium में जो nitrogen cycle है वो सेट हुआ नहीं है अभी तक। इसकी वजह से क्या होता है, जो भी वेस्ट आपके फिशेस प्रोड्यूस करते हैं, जो भी, अ, खा फिश फूड आप डालते हैं, जो मछलियाँ खा नहीं पाती, वो डिकम्पोज होता है और ammonia जनरेट होता है। और इस ammonia को नाइट्राइट और नाइट्रेट में कन्वर्ट करने के लिए बेनिफिशियल बैक्टीरियाज आपके aquarium में है ही नहीं। तो इसकी वजह से क्या होता है, ammonia बढ़ जाता है आपके पानी में और उसकी वजह से फिशेस मर जाते हैं। तो आज हम देखेंगे ये बेनिफिशियल बैक्टीरियाज अपने aquarium में कैसे डेवलप करना है। इसी को कहते हैं टू साइकिल योर aquarium. तो सबसे पहले आसान तरीका है Fishless cycle. इसमें आपको क्या करना होता है, aquarium को पूरा पानी भर देना है, सबस्ट्रेट डाल देना है, फिल्टर सेट करना है, एरेटर सेट करना है और ऐसे ही aquarium को बिना फिशेस के 6-7 हफ्ते तक चलाना है। इससे क्या होगा, जो बेनिफिशियल बैक्टीरियाज है नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोबैक्टर, ये दोनों बैक्टीरियाज नेचुरली आपके aquarium में डेवलप होंगे। अब ये बैक्टीरियाज पानी में तो रहते हैं नहीं, ये रहते हैं सबस्ट्रेट के ऊपर। इनको रहने के लिए कोई किसी बेस की ज़रूरत होती है, वो पानी में खुले नहीं रहते, वो बेस पे रहते हैं। जैसे आपके ग्रेवल्स में रहेंगे, आपके फिल्टर में रहेंगे, आपका जो भी डेकोरेशन है उसके ऊपर रहेंगे, आपके aquarium के कांच के ऊपर रहेंगे। फिल्टर में जो बायोमीडिया होता है ये स्पेसिफिकली इस बैक्टीरिया को ग्रो करने के लिए होता है। तो जब भी आप 6-7 हफ्ते तक aquarium को रन करेंगे तो आपके aquarium के सबस्ट्रेट में और फिल्टर में ये बैक्टीरिया नेचुरली डेवलप हो जाएगा। इस प्रोसेस को फास्ट कराने के लिए आप अपने aquarium में कुछ ammonia सोर्स डालिए, जिससे क्या होगा कि ये अभी ये बैक्टीरिया कंज्यूम तो ammonia करते हैं, ammonia ही नहीं होगा तो वो उनका जो डेवलपमेंट है वो बहुत ही स्लो होगा। इसलिए आप कुछ ammonia सोर्स डालिए जैसे कि आप फ़िश फ़ूड डाल सकते हैं या फिर कोई आप फ़िश डाल सकते हैं, मतलब जो मार्केट में खाने की फ़िश मिलती है वो छोटी सी कोई फ़िश मरी हुई डाल सकते हैं उसके अंदर। उससे क्या होगा, आपके aquarium में ammonia जनरेट होगा और उसकी वजह से बेनिफिशियल Bacteria जल्दी जल्दी डेवलप होंगे। अगर आप ammonia सोर्स डालते हैं फिर भी आपको चार पाँच हफ्ते तक इसे चलाना पड़ता है बेनिफिशियल Bacteria डेवलप होने के लिए। नया फ़िश कीपर कोई aquarium लेता है तो बहुत ही एक्साइटेड होता है और वो उसे जल्दी से जल्दी फिशेस अपने aquarium में डालनी होती है। तो इस इस प्रोसेस को और फास्ट करने का एक तरीका है, जो कि आपका जो फिल्टर है उसके अंदर जो मीडिया होता है, बायो मीडिया, वो आप यूज्ड बायो मीडिया यूज़ कीजिए। यूज्ड बायो मीडिया मतलब क्या होता है, अगर आपका कोई दोस्त है उसके पास aquarium है तो उसके फिल्टर में से कोई मीडिया थोड़ा सा मीडिया ले आइए और अपने फिल्टर में डालिए। इससे होगा क्या, उसके फिल्टर में ऑलरेडी वो Bacteria डेवलप्ड है, Bacteria कॉलोनाइज हो चुका है उसके फिल्टर मीडिया में, तो वही मीडिया अगर आप जब आप अपने अपने फिल्टर में डालोगे तो आपका जो मीडिया है उसमें भी वो पुराने मीडिया में से Bacteria आ जाएंगे। मतलब इसको इनोकुलेशन कहते हैं। अब अगर जब आप बेनिफिशियल Bacteria का इनोकुलम डालोगे डालोगे आपके फिल्टर में तो आपके नए फिल्टर में भी वो डेवलप हो जाएंगे। इससे ये करने से आपका जो nitrogen cycle सेट होने का जो जो समय लगता है वो बहुत ही कम हो जाता है। तो अगर आपका कोई दोस्त नहीं है तो आप aquarium वाले से भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं कुछ यूज्ड मीडिया देने के लिए। आप उसका यूज्ड मीडिया ले सकते हैं और अपना नया मीडिया उसको दे सकते हैं, तो उससे भी आपका काम हो जाएगा। और एक बात आपको ध्यान रखनी है, आप जब भी फिल्टर मीडिया ले आएंगे किसी दोस्त के पास से या फिर aquarium शॉप से यूज्ड फिल्टर मीडिया, तो उसे सूखने नहीं देना है। आप जैसे फिशेस प्लास्टिक के बैग में पानी में भर के लाते हैं, सेम उसी तरह से आपको वो मीडिया लाना है। अगर वो मीडिया सूख गया तो उसके बेनिफिशियल Bacteria मर जाएंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि वो मीडिया सूख ना पाए। अगर आपको फॉर एग्जांपल लंबी दूरी तय करनी है तो आप उसको एक प्लास्टिक बैग में भरे, उसमें थोड़ा सा पानी डालें और फिर वो ले आए प्लास्टिक बैग प्रॉपरली बंद करके, जिससे क्या है कि फिल्टर मीडिया सूखेगा नहीं और आपके बेनिफिशियल Bacteria जिंदा रहेंगे। फिर आ, मार्केट में कुछ कंपनीज के ऐसे भी प्रोडक्ट्स हैं जो क्लेम करते हैं कि इंस्टेंट साइक्लिंग कर देंगे aquarium की। कुछ प्रोडक्ट्स हैं जैसे एपीआई का क्विक स्टार्ट है, वो बॉटल में बेनिफिशियल Bacteria होते हैं और वो डालने से आपका aquarium जो है जल्दी साइकिल हो जाता है। कंपनीज तो क्लेम करते हैं कि वो डाल के आप इमीडिएटली फिशेस छोड़ सकते हैं, बट मैंने किसी भी फ़िश कीपर को, एक्सपीरियंस फ़िश कीपर को ऐसा सजेस्ट करते हुए नहीं देखा है और मैंने कभी खुद से कभी ये प्रोडक्ट कभी यूज़ नहीं किए हैं। अगर आप वो यूज़ कर रहे हैं फिर भी ऑन अ सेफर साइड आप दो तीन हफ्ते के लिए aquarium चलाइए, फिर ही फिशेस छोड़िए। अगर आपको फिल्टर मीडिया नहीं मिल रहा है तो किसी सेट aquarium का जो फिल्टर होता है उसमें से जो गंदगी होती है उसमें वो निचोड़ के, फॉर एग्जांपल स्पंज फिल्टर है तो स्पंज फिल्टर को आप निचोड़ोगे तो उसमें से बहुत सारी गंदगी निकलेगी और वो जो गंदगी होगी उसके साथ थोड़ा सा Bacteria भी होगा। तो वो गंदगी अगर आप लाके अपने नए aquarium में डालोगे तो aquarium का पानी तो ख़राब दिखेगा, बट वो कुछ ही दिनों में वापस क्लियर हो जाएगा। तो वैसा करने से भी आपके aquarium में Nitrogen cycle जल्दी सेट होगा, हो, जल्दी सेट हो सकता है। तो ये थे कुछ तरीके aquarium को साइकिल करने के और nitrogen cycle अपने aquarium में सेट करने के। तो आज के वीडियो में आपने देखा कि फिशेस क्यों मरते हैं। ये एक बहुत ही कॉमनली पूछा जा, पूछा जाने वाला सवाल है कि मेरे फिशेस क्यों मरते हैं। तो इसका एक जवाब तो मैंने आज के वीडियो में बता दिया। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे फ़िश के मरने के और कुछ कॉमन रीजंस जिसकी वजह से फिशेस मरते हैं। अगर आपको aquarium cycling के बारे में कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्त जिनको नया aquarium सेट करना है उनसे ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले एपिसोड में।